दोस्तों, हमारी पिछली कहानी चिड़िया और परी में हमने देखा कि कैसे लाडो को एक जंगल के टीले पर एक अनजान पक्षी का अंडा मिला था और लाडो ने उस अंडे का बहुत अच्छे से ख्याल रखा था। कुछ ही दिन बाद उसमें से एक बच्चा बाहर आ गया। बच्चे को देखने के लिए आस पड़ोस से बहुत सारे पशु पक्षी आए थे। जैसे ही बच्चा अंडे से बाहर आ गया, लाडो तो बच्चे को देखकर बहुत खुश हो गई, लेकिन आस पड़ोस के पशु पक्षी बच्चे को देखते ही भाग गए, क्योंकि अंडे से निकला हुआ बच्चा कोई मामूली पंछी का बच्चा नहीं था, वो एक चील का बच्चा था। अब तो लाडो चिड़िया और चिड़ा भी उस बच्चे को देखकर घबरा गए, लेकिन लाडो को ये बात नहीं पता थी कि आगे चलकर यही चील का बच्चा सिर्फ लाडो की ही नहीं, पूरे बस्ती के पशु पक्षियों का रखवाला बनने वाला है। अब देखते हैं आगे क्या होता है।
अरे लाडो, ये किसका अंडा लेकर आई तुम? ये तो चील का बच्चा है। आगे चलकर ये हमारे लिए मुसीबत बन सकता है। तुम अभी के अभी इस बच्चे को लेकर यहाँ से चली जाओ और जहाँ से ये अंडा उठाकर लेके आई थी वहां पर उसे छोड़ दो।
नहीं नहीं, ये तो अंडा मुझे परी ने दिया है। मैं ऐसे ही इसे नहीं छोड़ सकती। अगर ये बच्चा चील का है तो क्या हुआ? मैं इसे पाल पोस कर बड़ा करूंगी।
लाडो की जिद के आगे चिड़ा की एक न चली। लाडो ने अपने बच्चे का नाम चीलू रख दिया। दूसरे ही दिन से सारे पशु पक्षी लाडो चिड़िया को भला बुरा कहने लगे।
अरे ये लाडो चिड़िया हमारी मौत को अपने घर में लेकर आई है। तुम देखना, आगे चलकर जब ये बच्चा बड़ा होगा ये सबसे पहले हमें खा जाएगा।
ये बात पूरे बस्ती में फैल गई और साथ ही साथ ये बात तोता राजा के कानों तक भी पहुंच गई। राजा जी ने शाम को मीटिंग बुलाई और उसमें लाडो और चिड़ा दोनों को आने का संदेश सिपाही पक्षियों के द्वारा भेज दिया। शाम हो गई, सारे पशु पक्षी मीटिंग में शामिल हो गए। लाडो और चिड़ा भी वहां पर आ गए। तभी राजा ने लाडो से पूछा।
लाडो, ये सब क्या है? तुम चील के बच्चे को क्यों लेकर आई हमारी बस्ती में? क्या तुम्हें बस्ती के बाकी के पशु पक्षियों की कोई चिंता नहीं है?
नहीं नहीं राजा जी, ऐसी बात नहीं है। मेरे सपने में परी आई थी, उसी ने मुझे इस अंडे के बारे में बताया था।
तभी भूरे कौवे ने कहा।
ये सब बकवास है राजा जी। मैं तो कहता हूँ लाडो और उसके परिवार को इस बस्ती से बाहर निकाल दो।
भूरे कौवे की बात सुनकर बाकी के पशु पक्षी भी चिल्लाने लगे।
हाँ हाँ, लाडो को बस्ती से बाहर निकालो।
राजा जी ने सबको शांत किया और लाडो से कहा,
लाडो, अगर तुम्हें इस बस्ती में रहना है तो तुम्हें इस बच्चे को छोड़कर आना होगा, और अगर तुम्हें ये मंजूर नहीं है तो तुम्हें इस बस्ती को अपने परिवार समेत छोड़ना होगा।
ठीक है, आप सब यही चाहते हो तो मैं ये बस्ती छोड़कर कहीं दूर चली जाती हूँ।
लाडो जंगल छोड़कर पास वाले जंगल में अपना घोंसला बनाकर वहां रहने चली जाती है। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और लाडो पेट से रह जाती है।
सुनिए जी, बारिश का मौसम आने वाला है और मैं पेट से भी हूँ। आप जल्द जाकर अनाज इकट्ठा कर लीजिए और हमें हमारा घोंसला भी पक्का करना पड़ेगा।
हाँ हाँ, मैं अभी जाकर अनाज इकट्ठा करता हूँ।
इधर चिड़ा बारिश का मौसम आने से पहले अनाज इकट्ठा करने लगा और इधर लाडो आने वाले बच्चों का इंतजार करने लगी। अनाज इकट्ठा करने के बाद चिड़ा और लाडो ने मिलकर अपना घोंसला भी पक्का कर लिया। चीलू ने भी लाडो और चिड़ा को घर पक्का करने में बहुत मदद की। बारिश का मौसम आ गया। ऐसे ही कुछ दिन बीत गए। ऊपर वाले ने लाडो की मां बनने के सपने को पूरा कर दिया और लाडो ने दो प्यारे प्यारे अंडे दे दिए। चीलू अपने दोनों भाइयों से बहुत प्यार करता था, लेकिन दोनों भाई चीलू से नफरत करते थे। चीलू और दोनों भाइयों में बहुत झगड़े होते थे। ऐसे ही एक दिन दोनों भाई खेल रहे थे, तभी चीलू वहां पर आ जाता है।
मुझे भी खेलना है आपके साथ। क्या मैं आप दोनों के साथ खेल सकता हूँ?
नहीं नहीं, तुम हमारे साथ नहीं खेल सकते, तू हमारा सगा भाई नहीं है।
ऐसा किसने कहा? मैं तुम दोनों का बड़ा भाई हूँ, मुझे भी खेलने दो ना।
नहीं, माँ ने तुझे जंगल के टीले से उठाया था। अगर तुझे ये बात झूठ लगती है तो जाके माँ से पूछ, हमने खुद हमारे कानों से सुना है। एक दिन माँ और पिताजी ये बात कह रहे थे।
जैसे ही टीलू को ये बात पता चली, वो एकदम से टूट जाता है और रोते रोते माँ के पास चला जाता है।
क्या हुआ चीलू, तुम रो क्यों रहे हो?
देखो ना माँ, मेरे छोटे भाई मुझे उनके साथ खेलने नहीं दे रहे और वो कह रहे थे कि मैं उनका सगा भाई नहीं हूँ। आपने मुझे जंगल के टीले से उठाया है। माँ, क्या ये बात सच है? बोलो ना माँ, क्या ये बात सच है?
मुझे माफ करना मेरे बच्चे, पता नहीं तेरे भाइयों को ये बात कहाँ से पता चली, लेकिन ये बात सच है।
तभी बाहर से दोनों भाइयों की चिल्लाने की आवाज आ जाती है। लाडो और चीलू बाहर आकर देखते हैं। देखते हैं तो क्या, एक बड़ी सी चील उन दोनों भाइयों के पास खड़ी होती है। वो उन दोनों पर हमला करने ही वाली थी, तभी चीलू उस बड़ी चील पर हमला बोल देता है और उस बड़ी चील को वहां से खदेड़ देता है। दोनों भाइयों की जान बच जाती है। लाडो भी वहां पर आ जाती है।
भैया, हमें माफ कर दो। अगर आज आप यहाँ पर नहीं होते तो ये बड़ी चील हमें खा जाती।
दोनों भाइयों को अपनी गलती का एहसास हो जाता है और दोनों चीलू के गले लग जाते हैं। लाडो ये सब देखकर बहुत ही खुश हो जाती है। ऊपर से ये सब दृश्य भूरा कौवा देख रहा था। वो जाकर ये सब बात राजा के कानों तक पहुंचा देता है।
राजा जी, हमने लाडो को बस्ती से निकालकर बहुत बड़ी गलती कर दी। आज मैं लाडो के घोंसले के ऊपर से उड़ रहा था और उसके बेटे बाहर खेल रहे थे। तभी वहां पर एक बड़ी सी चील आ गई और उसने उन दोनों पर हमला कर दिया। तभी लाडो के घोंसले से एक चील का बच्चा बाहर आ गया और उसने उस बड़ी चील का सामना भी किया और उस बड़ी सी चील को खदेड़ दिया। मुझे लगता है कि लाडो ने जिस चील के बच्चे को पाला था, ये वही बच्चा है। हमें लाडो को वापस बुला लेना चाहिए, उसके साथ साथ उसके पूरे परिवार को भी, क्योंकि आए दिन नागराज और बाकी के बुरे पंछी हमारे बस्ती पर हमला कर रहे हैं। अगर ये चील का बच्चा हमारे बस्ती में रहेगा तो ये हमारा रखवाला बन सकता है। तुम सही कहते हो भूरे, हमें लाडो और उसके परिवार को वापस बुला लेना चाहिए।
राजा सिपाही पक्षियों द्वारा लाडो को वापस बुलाने के लिए संदेशा भेज देता है और लाडो भी पिछली सारी बातों को भुलाकर बस्ती में वापस रहने आ जाती है। सारे पशु पक्षी भी चीलू को अपना लेते हैं। जब भी बस्ती पर कोई संकट आ जाता, चीलू उस संकट का सामना करता था। ऐसे ही आगे चलकर चीलू लाडो और पूरे बस्ती का रखवाला बन गया। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी ये कहानी? हमें कमेंट्स में जरूर बताना।